और फ्रेंड्स 2022 में शनि महाबली हो जाएंगे, बाहुबली हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि देखिए 2022 की शुरुआत शनिवार से हुई है। नया जो संवत्सर लगेगा वो भी शनिवार को लगेगा और जो नए संवत्सर जो है वो नल नाम का संवत्सर है जिसके लॉर्ड भी शनि हैं। तो इस तरह से शनि जो है बहुत बाहुबली महाबली हो जाएंगे। और शनि जो है अपनी पृथ्वी तत्व की राशि मकर राशि में है अभी, इस कारण भी उनका प्रभाव विशेष पड़ेगा। और उसी राशि में उच्च के मंगल होने से शनि का शनि का बाहुबल और ज़्यादा बढ़ जाएगा। राहु का इफेक्ट होने से राहु भी अपने गुण शनि को दे देंगे, तो शनि जो है महाबली हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि शनि का क्या प्रभाव रहेगा, किन राशियों पे शनि मेहरबान रहेंगे। शनि जो है उनतीस अप्रैल 2022 में अपनी राशि बदल गए हैं। वह मकर राशि राशि से निकल के कुंभ राशि में आ जाएंगे। शनि जो है मकर और कुंभ राशि के स्वामी भी होते हैं और शनि को जो है दुख का कारण कारक माना जाता है। शनि को न्याय का देवता माना जाता है, कर्म कारक माना जाता है। ऐसा कहा जाता है शनि जो है अच्छे कर्मों के अच्छे फल देते हैं, बुरे कर्मों के बुरे फल देते हैं। इसके अलावा शनि जो है धीरे धीरे चलने वाले ग्रह है। शनि को आलस का कारक भी माना जाता है। शनि शनि को शुष्क ग्रह भी माना जाता है। साथ ही जो शनि है वो अंधकार के भी कारक माने जाते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो शनि की नेगेटिव क्वालिटियाँ काफ़ी सामने आती हैं। शनि जो है ढाई वर्ष एक एक राशि में रहते हैं, यानी कि ढाई वर्ष लगता है उनको एक एक राशि में गोचर करने से, एक राशि से दूसरी राशि में जाने में। और तीस वर्ष में ये अपना एक चक्कर पूरा कर पाते हैं बारह राशियों का। तो शनि उनतीस अप्रैल को 2022 में रेवती नक्षत्र विष कुंभ योग मीन चंद्र के समय कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पे ये ग्यारह जुलाई 2022 तक रहेंगे कुंभ राशि में। तो इस दौरान जो है शनि का क्या प्रभाव पड़ेगा किन राशियों पे, किन राशियों को वो शुभ प्रभाव देंगे, तो इसकी जानकारी हम कर लेते हैं। और इसके इसमें एक बात का विशेष ध्यान रखा जाता है। हम सबसे पहले ये भी देखते हैं कि शनि का कौन सा पाया है, शनि कौन सी पाए पे चल के आपकी राशि में आ गए हैं। अगर वो पाया शुभ होता है तो अधिकतर जो है शनि जो है अच्छा ही फल देते हैं। तो शनि जब उनतीस अप्रैल 2022 को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, यहाँ पे वे ग्यारह जुलाई 2022 तक रहेंगे। तो इस दौरान जो है शनि जो है वो अपना फल देंगे और किस तरह का देंगे ये देख लेते हैं। कुंभ राशि में जब शनि होंगे तो कर्क वृश्चिक राशि वालों पे ढैया का प्रभाव क्षेत्र रहेगा, लेकिन रजत पात होने से इनको जो है कुंभस्थ शनि के अच्छे ही प्रभाव मिलेंगे। और मकर राशि वाले जो है उनके उनकी साढ़े साती होगी, उतरती हुई होगी और वो भी जो है ताम्र पात के प्रभाव में होंगे, तो उनको भी है जो है ये शुभ प्रभाव ही देंगे। इसके अलावा कुंभस्थ शनि जो है कुंभ राशि के जो है हृदय पे रहेगी साढ़े साती इनकी, लेकिन रजत प्रभाव होने के कारण इनको भी पॉजिटिव इफेक्ट ही मिलेंगे। इसके अलावा जो है मिथुन कन्या जो मकर राशि है उसमें तांबे का पाँव है और जो कि शुभ प्रभाव देता है। शनि जब तांबे के पाँव लेके किसी राशि में जाता है तो वहाँ पे शुभ प्रभाव ही देता है। तो इस दौरान स्त्री पुत्र सुख संपत्ति लाभ अच्छी सेहत देंगे शनिदेव इन राशि वालों को। और कर्क वृश्चिक कुंभ राशि में जो है शनि चांदी का पाँव लेके जाएंगे जब कुंभ राशि में जाएंगे तो, तो इससे उनको बहुत ही शुभ प्रभाव मिलेंगे। व्यापार में प्रगति होगी, धन दाने की वृद्धि होगी, सुख संपत्ति का लाभ होगा, उनका जो प्रभाव क्षेत्र है उसमें भी वृद्धि होगी, घर में मंगल कार्य होंगे, सरकार की ओर से भी सम्मान मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये था कि शनि जो बाहुबली शनि है किन राशियों पे मेहरबान रहेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.